So yes, what's up and welcome back to this new video to talk episode 5 तर जैसे आपको बताए इस video में, इस video to talk series में मैं बिंदास खुल के बोलता हूँ और आज हम बात करने वाले हैं वो है क्या score, क्या marks matter करते हैं college life में क्या college में marks की इतनी value होती है, क्या हमें अच्छा score करना चाहिए तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले है कि college में marks matter करते हैं या नहीं करते हैं तो यार वीडियो को पूरा देखना, मुझे instagram पर follow करो, मैं आपे new new content की update पहले ही दे देता हूँ ताकि आपको कोई वीडियो मिस न हो, तो यार देरी न करते हूँ करते हैं, तो यार देरी न करते हूँ करते हैं वीडियो को start तो school life में हमने सुना है कि यार, यार parents बोलते हैं, 10th में अच्छे नंबर ले आओ, तो आगे life set है, फिर 11th में आते हैं, बस इतना पढ़ लो आगे life set है, फिर college में आते हैं, कि यार बस इतना कर लो, इतने time पढ़ लो, फिर life set है तो यार यार अपने हर जगा सुना होगा, अपने parents से, और हर जगा अपने अपने dose, related हर जगा सुना होगा, बट आपने ये भी सुना होगा, कि यार पढ़ लो थोड़ा, अच्छे marks ले आओ, ये करो, वो करो, तो यार इंडिया में एक चीज है, आपकी skills से आधना, आपके marks अधा important होते हैं, कोई नहीं देखता है, आपके अधर कितनी अच्छी skills हैं, कोई कभी इसको notice नहीं करेगा, बस लोग ये देखते हैं, आपके 10th में कितने अच्छे number है, 12th में कितने अच्छे number है, college में आपने कितना अच्छा score करा है, लोग ये देखते हैं, आज भी में आपके marks matter करते हैं या नहीं, तो सबसे पहले बात करते हैं, मैं इसमें example लेता हूँ, दो बच्छों का, एक बच्छा है, जो अपना family business कर रहा है, या फिर कोई अपना business open करने वाला है, एक बच्छा है, जो college में placement के लिए है, कि वो degree के बाद एक अच्छी जगा job ले सके तो इन दो बच्छों के point of view से हम बात करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं, एक बच्छा जो अपने parents के business में जाने वाला है, या खुद का अपना business start करने वाला है, तो या उसके लिए marks बिल्कुल भी matter नहीं करते हैं, क्योंकि उसको पता है यार, उसने कुछ भी marks achieve करे हैं, चाहिए वा सिर्फ पास-पास हो जाये, उसके लिए marks बिल्कुल matter नहीं करें, क्योंकि उसने जो business करने हैं, वो उसने खुद का करने, या बात समझ में आ रही है, लाइक उसने जो business करना है, उसने वो खुद का करना है, इसलिए उसको marks ही कोई जरुएती नहीं है, marks उसके ल या फिर अगर आपने B.T.E.G करी है तो यार आप इंजीनियर हो, इंजीनियर शी ओम बजाज ऐसे नाम के आगे आ जाएगा, बस उसके लिए ये मैटर करते हैं, उसके लिए डिगरी मैटर करते हैं, उसके पास एक डिगरी आगी, बस वो मार्क्स जो हैं, वो खाली कागच है जो उसके लिए बिल्कुल मैटर नहीं करते हैं, क्योंकि उसने बिजनस करना है, और कोई उससे आखे पूछेगा नहीं आपने स्किल्स पर करना है, और कोई उससे मार्क्स नहीं पूछेगा, तो उसके लिए मार्क्स बिल्कुल भी मैटर नहीं करते हैं, अब बात करते हैं जो बच्चा placement के लिए कोलेज में कि उसके parents इतने उसके parents का कोई business नहीं है फीछे ना कि उसके पास इतना background अच्छ है कि वो अपने लिए पर इतना अच्छा business setup कर सके तो वो चाते हैं यार वो चाते हैं अपनी secure life जी ना वो चाते हैं MNCs में लग जो एक company में लग जो वहाँ पर एक अच्छी placement मिल जेगी आपको तो आपकी life set है तो जार उनके लिए marks matter करते हैं और marks matter क्यों करते हैं कि most of companies आपकी 60% से नीचे बच्चों को जिनके 60% से नीचे marks होते हैं उनको बैटने नहीं देती हैं अपने interviews में और कई जो MNCs क company है वो कहते हैं 70% से जिसके नीचे हैं वो हमारे interview में नहीं बैट सकता तो उन बच्चों के लिए marks बहुत matter करते हैं और अब बात करते हैं कि कितने minimum marks होने चाहिए कि आप सारी companies के interviews दे पाओ तो उसके लिए आप 75% अपने marks maintain करके चलो because 75% अगर आपके marks maintain हो गए हैं तो आपकी most of companies आपकी maybe सारी की सारी companies आपको अपनी interview में बैटने की permission दे सकती हैं तो इसी के लिए अपना ध्यान रखो आप अपनी field पहले से ही choose कर लो आपको placement चाहिए आपको business करना है उसी साब से आपको अपने study पे ध्यान दो तो अगर आपको business करना है तो marks बिलकुल भी matter नहीं करते हैं अगर आपको एक job करनी है अगर आपको एक company में job करनी है तो yes marks matter करते हैं बात करते हैं माक्स सबस्यादा मेंटर करते हैं या स्किल्स मेंटर करते हैं सबस्यादा तो यार बात यह है कि आपके माक्स आपको एंटरेंस दिलवा सकते हैं किसी भी चीज में लेकिन उसमें काम्याभी पाना वो आपकी स्किल्स है तो माक्स इचाबी है उस तालेगी जो आ जो आपको उस कमरे के अंदर उस लोग को क्रोस करने के बाद उस गेट को क्रोस करने के बाद आपको सक्सीड करने में आपको एक अच्छी लाइफ जीने में अगर आपको एक अच्छा एक अच्छी सक्सेस्फुल लाइफ जीने में हेल्प कर सकती है तो यार इसी के साथ करते कि आपको कैसी वीडियोस चाहिए आपके जो डाउट्स हैं उसे कमेंट करो विए आज कल मैं भी कमेंट्स का रिपलाई ना दे पाऊँ बट मैं उनका आगे वीडियोस में वीडियो बना के उसका एक exact अच्छा प्रोपर रिपलाई देऊंगा तो वाद इसी के साथ करते हैं और अगर आप मुझे Instagram पर अब तक फोल्ो नहीं करना थो जाओ Instagram पर फोलो करो यह नीचे यहाँ पर मैंने दे दिया Instagram का link नीचे description भी मैरे Instagram का link given है तो जाओ instagram पर मुझे फोलो करू तर इसे साथ मिलते हैं अगली वीडियो में फुल चार जोगे टेक केर बवय एंड रिमेंबर आई लव यू ओल